इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि सेफ़ेपीम इंजेक्शन का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है सेफ़ेपीम इंजेक्शन को कैसे लगाया जाता है और सेफ़ेपीम इंजेक्शन की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि किन कंडिशन्स में सेफेपीम इंजेक्शन को लगाना रेकमेंडेड नहीं होता है। सेफेपीम इंजेक्शन सेफलोस्पोरिन ड्रग क्लास की एक एंटिबायोटिक दवा है। सेफेपीम इंजेक्शन का उपयोग शरीर में गंबीर बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है। जैसे तवचा पर कोई घाव या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर, फेफणों में इंफेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इंफेक्शन होने पर, दातों या मसूरों में इंफेक्शन होने पर, जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर और कान ना शरीर में इंफेक्शन होने पर आपको बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी आपका डॉक्टर सेफेपीन इंजेक्शन को लगाने की सलाह दे सकता है। कोई सर्जरी से पहले और सर्जरी के बाद इंफेक्शन को रोकने के लिए और इंफेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर सेफेपीन इंजेक्शन को लगाने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स हैं जिनमें आपका डॉक्टर सेफेपीन इ तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि सेफ़ेपीम इंजेक्शन की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है। यदि आपको सेफ़ेपीम इंजेक्शन को लगवाने के बाद सांस लेने में दिक्कत, गले मुह, होठो या तवचा पर सूजन, वचा पर खुजली, रैशेस या एकदम से बुखार होता है। तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से प कैसे लगाना recommended होता है। सेफ़ेपीम इंजेक्शन को इंट्रामस्क्यूलर और इंट्रावेनस्ली दोनों तरह ही लगाया जा सकता है। इंट्रामस्क्यूलर यानी मासपेशियों में और इंट्रावेनस्ली यानी नसों के द्वारा। लेकिन ज्यादातर व्यक्तियों को ड गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको सेफ़ेपीम इंजेक्शन को लगवाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि सेफ़ेपीम इंजेक्शन को लगवाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। आपको सेफ़ेपीम इंजेक्शन को उतने समय तक पूरा लगवाना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने सेफ़ेपीम इंजेक्शन को लगवाने की सला दी है। क्योंकि सेफ़ेपीम इंजेक्शन को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है सेफेपीम injection pregnancy category B की दवा है प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर सेफेपीम injection को जरुरत पढ़ने पर लगाने की सला दे सकते हैं इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सेफेपीम injection को डॉक्टर की सला के बिना नहीं लगवाना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सेफेपीम injection से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं